Good morning students, previous class में अपने संकुल योगी को के मेहत्व के बारे में डिस्कस कर रहे थे सबसे पहला मेहत्व अपने किया था एक नंबर जैविक छैप्टर में दो नंबर पर अपने लिया था धातू करम में तीन नंबर अपने डिस्कस किया था और जैविक छैप्टर में चार नंबर बात की थी अपने गुनात्मक विस्लेशन इस पे अब पढ़ना है जो मैंने ये समझाया था वो केवल आपके ग्रूप के रैडिकल्स बताने के लिए था मूलद बताने के लिए था अब इसको ऐससे समझना नंबर वाइज लिक रहा हूँ समझना एक नंबर पॉइंट सुन्य समू का एक मूलख है NH4 समझना सुन्य समू के मूलख के मूलख कौन सा है NH4 प्लस NH4 प्लस के के परिक्षण के लिए परिक्षण के लिए परिक्षण के लिए समू अभी कर्मक समू अभी कर्मक समू अभी कर्मक इसका सुन्य समू का समू अभी कर्मक होता है एन अवच विलियन लिखते जाओ साथ सुन्य समू के मूलक एन अच फोर के प्रेक्षन क्या लेका है सुन्य समू के मूलक एन अच फोर के प्रेक्षन मैं मैं समू अभी करमक, एन्यो च्विलिन ब्रेकड में, समू अभी करमक मिलाकर, मिलाकर परकनली के मुह पर, परकनली के मुह पर, अब आप लिख लेना मैं बोलता जा रहूँ, परकनली के मुह पर, कोपर सलफेट से भीगा, फिल्टर पत्र ले जाने पर, फिल्टर पत्र ले जाने पर, टेट्रा एमीन कोपर सेकंड सलफेट, संकुल बनने से, संकुल बनने से, फिल्टर पत्र, फिल्टर पत्र, नीले रंग का हो जाता है, ऐसे टेस्टे समझना, मान लीजे आपके, सुनिये समूग का मूलक NH4 प्लस मिला, सबसे पहले समूग की पैचान करने के लिए, उस समूग का समूग अभी कर्मक मिलाया जाता है, मान लो आपने समूग अभी कर्मक मिलाया एन्यवच, तो अगर ये अमोनियम है, बतुर दिया गया मूलक अमोनियम है, तो ये अन्योवच से किर्या करके अमोनिया गेस बनाएंगा अगर दिया गया लवन जो था उसमें अमोनियम मुलक नहीं है तो अन्योच मिलाने पर अमोनिया जैसी गंद नहीं आई इसका अमदो यह समूuğ नहीं है अब जो अमोनियमि निकली से प्रियोग किया, इसमें जो लवन दिया था, उसका विलियन दिया, इसमें मैंने अने वच मिलाया, अगर इसमें NH4 प्लस है, तो अमोनिया की गेस निकलेगी, अब मैं इस ट्रेस ट्यूब के मुह पर, कोपर सलफेट से भीगा फिल्टर पत्तर ले जाता हूँ, तो यहां से जो गेस आ रही है, कौन सी अमोनिया, यह आकर इससे किरिया करेगी, तो यह आपके संकुल योगिक में, सरूसरूम पहले पेज पर मैंने लिखा है ता, सरल लवन, द्विक लवन, संकुल लवन में यही किरिया लिखी थी, क्या किरिया थी, यह जो अमोनिया गेस है, यह C-U SO4 से किरिया करके नीला संकुल बनाती है इसका, C-U-N-S-3-Hole-4-SO-4, टेट्रा एमीन कोपर सेकंड सलफेट का, यह नीला संकुल है, नीला संकुल, इस साल नीट में पुशन आयता है, एक योगिक एनेवज के साथ एक गेस देता है, जो कोपर सलफेट के जलिये विलेर में नीला संकुल बनाती है, वो नीला संकुल यही था, दो नमबर समझना, पॉइंट नमबर दो, प्रत्थम समुख के मुलक का प्रिक्शन करें, प्रत्थम समुख के मुलक, प्रत्थम समुख के मुलक, कौन-कौन से हैं प्रत्थम समुख में, HZ 2 प्लस 2, AZ प्लस PB प्लस 2, ये प्रत्थम समोग के मुलक है, अब इनका प्रिक्षन कैसे करते हैं, वो समझो, प्रत्थम समोग के मुलक है, एक मिनिट, आपको जो भी लवण दिया, उस लवण में माल लिये, इन में से कोई उपस्तित है, AZ प्लस 2, या PB प्लस 2, या AZ प्लस, अगर इन में से कोई है, तो इनके जल्लिये विलियन में, जैसी इनका समु अभी कर्मक, प्रत्थम समोग का समु अभी कर्मक होता है, HCL, तनू HCL, प्रत्थम समु का क्या है, समु अभी कर्मक, आपको माल लिजे लवण दिया, आपने उसको जल में गोल कर मूल विलियन बना लिया, मूल विलियन में आपने तनू HCL मिलाया, अगर इन में से कोई है, तब तो यहाँ स्वेत आउक्षेप आएगा, स्वेत आउक्षेप, नहीं है, तो कोई आउक्षेप नहीं आएगा, दुबारा समझाओ, जो लवण का जल्य भी लेने उसमें आपने तनुएच्छिल मिलाया, कोई आउकषेप नहीं आया, तो आप निसकर्स लिखोगे पर्थम समूग के मूलक आउपस दित, स्वेथ आउकषेप आगया, तो निसकर्स लिखोगे पर्थम समूग के मूलक स्वेत अउक्षेप आने कम दो इन तीनों में से कोई एक उपस्ती थे अब इनका निश्यात्मक प्रिक्षन करेंगे कि रियल में है कौन सा तो इस स्वेत अउक्षेप को NH4 OH मैं गोलेंगे किस मैं गोलेंगे NH4 OH ज्यांसे समझना बड़ा एरो बना देता हूँ क्या आएगा समझना HGCL पूर्ण बिले HGCL पूर्ण बिले मतलब अगर स्वेत अउक्षेप पूर्ण बिले हो जाता है इसका मदो वो स्वेत अउक्षेप किसका था HGCL का और ये वाला संकुल बनेगा HG NH3 होल ट्वाइस CL कैसे बना है वो समझना मेरे पास क्या है HGCL मिलाया क्या है NH4 वाच तो इसकी किरिया समझना HGCL प्लस 2 NH3 ये संकुल बनता है HG NH3 होल ट्वाइस CL अब मैंने NH3 ने लिया इसकी जगे मैंने दो अनू NH4 OH के लिया इसके तूटने से बनता है दो अनू तो अमोनिया के और दो अनू जल के इसके तूटने से तो अगर मालूम है अमोनिया की जगे यहां पे ये लिखता हूँ 2 NH4 OH तो ये तूट कर क्या देगा 2 NH3 2H को 2 NH3 इससे किरिया करके इस संकुल बना लेगा साथ में 2H2 एक्चुल में ये किरिया थी अभी जो पीछे में लिखे बदो ये AGCL का स्वेट आउक से पूर्ण रूप से विले हो जाता है कि इसमें NH4 OH और ये वाला संकुल बनता है अगर माल लीजिए यहां पे ऐसे आता PBCl2 आंसिक विले आंसिक विले यहां एसे यहां लिख दो समझना PBCl2 आंसिक विले PBCl2 आंसिक विले किस में है NH4 OH HG2Cl2 काला आउक से बनाते है काला आउक से बनाते है मैं इनकी किरिया भी लिख सकता हूँ इसकी यह किरिया होती है HG2Cl2 NH4 OH के दो अनू से किरिया करके यह बनाता है HGClNH2 प्लस HG प्लस 2N3 प्लस HCl यह किरिया होती है इसके कारण काला उक्षय पाता है किरिया की जरूत नहीं है आपको लिखने होती है किरिया लिख सकते हो इस किरिया में बाकि आपको क्यों इतना यार रहना है अब देखो पर्थम समू का परिक्षन कैसे किया कि कौन सा मुलक है तो सबसे पहले तो यह पता किया कि पहले समू के मुलक है गनी है तो इसके लिए आपने क्या मिलाया तनुयत से यदि स्वेत अउक उक्षे बना है उसको NH4 OH में गोल लोगी अगर पूर्ण विले हो गया तब तो AGCL था यहां पर इसका उन्द यहां मूला कौन सा था AG आंसिक रूप से गुला तब PB प्लस तू था अगर काला उक्षे बन गया तब HG प्लस तू था तीसरा आगे समझना दो समों मैंने आपको क आदे पहला और सुरी सुन्य समों और परत्म समों अब समझ आगे पॉइंट नम्बर तीन दित्य समों के मूलक CU प्लस तू का परिक्षन अब यह CU प्लस तू सेकंड समों माता है कि नहीं आता है इसके लिए आपको मैंने टेबल रट वाही थी यह CU प्लस तू सेकंड में आ तो आपको लवण मिलेगा, उस लवण में दो मुलक होंगे, एक acidic, एक basic, जैसे मालो आपको लवण ये दिया, C-U-S-O-4, तो इसमें धनाइनिक मुलक कौन सावा, C-U-2, अमली मुलक लिनाइनिक मुलक कौन सावा, S-O-4-2, मालो आपको ये योगिक दे रखा है, C-U-S-O-4, इसका मदर इसमें C-U-2 पस्तित है, तो आप उस लवण की क्रिया कराओगे, potassium ferocyanide से, K-4-Fe-C-N-Hol-6 से, इनकी आइनिक reaction होती है, आइनिक reaction बहुत इजी होती है, सीधा-सीधा काम है, इसको आइनों में तोड़ दो, इसके आइन्स कौन से बने, C-U-2, S-O-4-2, ऐसे तो तोड़ना नहीं आपको, इसको भी आइनों में तोड़ दो, K-Plus, कितने बनते हैं उससे मतलब नहीं, आइन्स कौन-कौन से बने, वो लिखने हो, C-N-Hol-6-4, इसके धनाइन की किरिया, इसके रिनाइन से करवा दो, तो आवेस का अनुपादे को कितना आइन, एक अनुपा बना, C-U-2-Fe-C-N-Hol-6, प्लस, इसकी किरिया, इससे करा दो, कौन से योगी कौना, K-2-SO-4, K-2-SO-4, अब इसको संतुलित करना है, संतुलित करने का तरीका देवो, संतुलित नहीं भी होता है, तो कोई जरूद नहीं, एक्जाम किरिया दीवे आएगी, सिधा पूछें ये समें उत्पात कौन सा बढ़ेगा, बट संतुलित करना हो तो समझना, ये पोटेशियम यहाँ, यहाँ, C-U कितने है यहाँ, दो, यहाँ एक है, इसको दो से गुणा करती, सलफेट दो वार हो गया, तो यहाँ सलफेट दो वार लेने के लिए इसको गुणा किया, दो से तो से गुणा करती सलफेट दो वार वा पोटेशियम, चार वार, पोटेशियम है, चार वार है, इसका उन्दों बराबर होगे सब, और ये वाला भाग अभी भीات जी यह, ये जो संकुल बना है, ये वाला, ये बनता है चोकलेटी आउख शेप, चोकलेटी आउख शेप, अब बताओ, सेकंड समूर के मुलक, Cu plus 2 का friction कैसे किया? कि आपको जो लवण दे रखा है, उस लवण का आपने जल्लिये विलेन बनाया, जल्लिये विलेन में सीधा ये डाल दो, पोटेशिम फैरोसायने, अगर चोकलेट या उक्षेप बना है, तो Cu plus 2 उपस्तिता, अगर यहा तरत्य समूर के मुलक, Cu plus 3 का friction, पहले तिये पता होना चाहिए, कि Cu plus 3 तरत्य समूर में आता है, वो नहीं पता तो मामला गड़ बड़ा सी, तरत्य समूर के मुलक Cu plus 3 का friction, इसका friction करने के लिए, इसका कोई भी योगी दे, फैरिक सलफेट दे दे, फैरिक कलोरेट दे, कोई स FeCl3, इसमें Fe plus 3 है की नहीं, इसकी किरिया करवाई मैंने potassium ferocyanide से, K4, Fe, Cn, Hall 6 से, मैं चाहता तो इससे भी किरिया करा सकता है, Kc, N, S से, ये Fe, इसके साथ रक्त जैसा लाल विलियन बनाते है, और इसके साथ गहरा नीले रंग का विलियन बनाते है, किरिया पहले कितरी है, इन किरियाओ में से, अब जो लिख रहा हूँ, इन में से एक्जाम आती है, इसलिए आईनी कभी किरिया है, अच्छे से याद रहने है, इसको तोड़ने से आईन कौन से बनेंगे, Fe plus 3, Cl minus, इस इसकी किरिया इससे करवा दूँ, तो आवेस देखना, ये 3 है, ये 4 है, तो 4 वड़ा तो इसके पास आजाएगा, 3 वड़ा इसके पास आजाएगा, क्या योगिक बना बताओ, योगिक बना, Fe 4, Fe, Cn Hall 6, Hall Thrice, प्लस, इसका दनाइन, इसके रिनाइन से किरिया करेगा, क्या सिल बन जाएगा, ये उतुपाद बताओ, एक्जाम में क्या दिया वाएगा, ये दिया वाएगा, यहाँ एरो लगा की खाली छोड़ देंगे, बनने वाले योगिक को, ये जो विलियन बनता है, ये बनता है नीला विलियन, नीला विलियन, अब समतुलित कर लो, समतुलित का तरीका सीधा, सिम्पल साय देखो, क्या तरीका वो समझना यहां यह बाहर वड़ा एफ ही कितनी वार है चार वार यहां एक वार ही तो इसको मैंने गुणा किया चार से तो बाहर वड़ा एफ ही तो बराबर हो गया इससे चार से गुणा करती CL चार इंटू टीन बार हो गया तो यहां सारे CL यहीं तो आहे इसको मैं क्या लिए दू बारा के CL 12 के से लोते ही, Potation उदर 12 है, तो इधर भी 12 होना किये, तो 4 वाड़े को गुणा कितने से करूँ, 3 से, तो अब ये समझना Potation में सब संतुलित हो गई, ये वाला भाग कितनी वार है, ये बढ़ा, ये वाला भाग 3 वार, ये संतुलित समझी करना है, ऐसी, 4 समझ का मूलक, 4 समझ का मूलक, CO प्लस 2, CO प्लस 2, ये जिंक ले ले ले, 4 समझ का मूलक, Zinc प्लस 2, आपको पता होना चीए, जिंक 4 समझ माते है, 3 में फिक्रेल था, Fe प्लस 3, L प्लस 3, Cr प्लस 3, 4 में निको मंजन था, इसमें जिंक भी आता है, निकल भी आता है, कोबाल्ट भी आता है, तो चतुर्थ समझ का मूलक, कौन सा ले रहा हूँ, Zinc प्लस 2, Zinc प्लस 2 का प्रिक्षन कैसे करेंगे, यहां मैंने लिखा है, Cu प्लस 2 का प्रिक्षन, Fe प्लस 3 का प्रिक्षन, यहां Zinc प्लस 2 का प्रिक्षन, Zinc कौन से समझ मैं, चतुर्थ, यह कौन से मैं था, थार्ड, यह कौन से मैं था, सेक्ड, इसका प्रिक्षन करने के लिए, Zinc का आपको जो भी योगिक दिये, चैए ZNSO4 दे, चैए ZNCL2 दे, चैए कोई और साथ है, Zinc प्लस 2 होना चाहिए उसमें, इसकी किरिया, Potassium Ferrocynide से करवाए, यह को तीनों किरिया मैंने एक ही योगिक से कराई है, Potassium Ferrocynide से, अब मैं सीधा सीधा, आपको इतनी बात सारी समझ आने लग गई, तो सीधा ही उत्पाद दिख रहा हो समझदा, इसका Zinc प्लस 2 बनेगा, और यहाँ FECN All 6 माइनस 4 बनेगा, तो ऐसे समझ लो, यह वाली किरिया, और यह वाली किरिया दोनों एक जैसी तो हो गई, केवल यहाँ पे Cu है यहाँ पे Zinc और कोई चैंज नहीं है, Redden 2 Fe Cn All 6 प्लस 2 K2 SO4, कोई चैंज नहीं है, जो कोपर का टेस्ट है, वो ही Zinc का टेस्ट है, बस Cu की जगे Zinc, बाकी वो ही बैलेंस वगरा सब कुछ सेम है, बट कलर जो है वो ध्यान रखना है, नीला विलियन प्राप्त होगा, नीला विलियन, वहाँ चोकलेटी आउक्षिय पाया था, यहाँ नीला विलियन बनेगा, इसी समू का मुलक है, चतुर्थ समू का, कितने पॉइंट होगे, पांच, छटा, चतुर्थ समू का ही मुलक है, CO प्लस 2, अब थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ समझना, मालो मैंने इसका मुलक ले लिया, CO, CL2, जिसमें CO प्लस 2, इसकी किरिया, पोटेश्यम फेरी साइनाइड से कर रहा है, अब तक मैं पोटेश्यम फेरो साइनाइड ले रहा था, K4, FEC066 ले रहा था, इस वार मैंने K3, FEC066 ले रहा है, कोईन कोई चेंज करने हैं, तो कोईन कोई का हो तो कोबाल्ट, कोबाल्ट के साथ करने हैं, बागी सबसे अनका, आइन्स बोलो इसके, CO plus 2, CL minus, इसके आइन्स बोलो, K plus, FEC, CNHol6, इस वार मैंनस 3 है, इन दोनों को जोड़ दो, क्या बना, CO twice, FE, CNHol6 twice, 2 है गया, plus KCN, फटा फट संतुलित कर दो, यह इससे KCL बने गया, संतुलित का मतलब, यहाँ कोबाल्ट 3 वार है, तो यहाँ 3 हो गया, आउटोमेटिक, 3 होती, CL6 हो गय, तो यहाँ के CL में, CL आएगा 6, पोर्टीशम 6 हो गय, यहाँ 3 थे, तो इसको गुणा कर दिया, 2 से, संतुलित अभी, अब इस आउट्शेप का रंग याद रखना है, आउट्शेप, कैसा आएगा, यह रहा, लाल भूरा, लाल भूरा विल्यन, विल्यन भी आसकता है, आउट्शेप भी आसकता है, आउट्शेप लें देता हूँ, आउट्शेप, लाल भूरा आउट्शेप, यह कलर याद रखने हैं, आउट्शेप के, किरिया यह तो याद रखने ही रखनी है, साथ में कलर भी याद है, लाल बूरा आउक्षिफ, साथ नमबर, फोर्थ सम्मों में एक और मुलक है, कौन-कौन से थे, निको मंजन, इसका टेस्ट लिखा दिया, किसके साथ, के फोर, एफी, सी एन, हॉल शिक्स, नीला रंग आया था, इसका लिखा दिया, किसके साथ, के थी, एफी, सी एन, हॉल शिक्स, अभी लिखावा पड़ा है, इसका आपके है ने, अब बचा निकल, ये इंपोर्टेड लगाने है, लिखो, चतुर्थ समूर के मुलक, लिखो, चतुर्थ समूर के मुलक, निकल प्लस टू, निकल प्लस टू का प्रिक्षन, करने के लिए, निकल प्लस टू का प्रिक्षन करने के लिए, इसकी किरिया, डाइमिथाइल, इसकी किरिया, डाइमिथाइल ग्लाइओक्जीम, डाइमिथाइल ग्लाइओक्जीम, ब्रेकेट में लिखो, DMZ, कैपिटल लिखना है पूरेल, DMZ, ब्रेकेट बन करवाईँ जाती है, जिससे, जिससे, डाइमिथाइल ग्लाइओक्जीमेट, इससे पहले 20 लगा देना, ब्रेकेट में डाइमिथाइल ग्लाइओक्जीमेट ब्रेकेट बन निकल सेकिंड, निकल सेकिंड का आउक्शेप प्राप्त होता है, निला आउक्शेप प्राप्त होता है, अब इस क्रियाग को समझना, सबसे पहले तिये समझो, DMZ क्या होता है, ये सबसे इंपोर्टेट है, DMZ, डाइमिथाइल ग्लाइओक्जीम, जान से समझना, इसको बोलते हैं, गिलिस ये, एथिलीन गलाइकोल, क्या नाम इसका, एथिलीन गलाइकोल, जब भी एलकोल का ऑक्सी करण करवाते हैं, ऑक्सीडेशन, तो हमेशा एलकोल कार्वोनिल योगिक में पराप्त होता है, 1 डिग्री है तो LD, 2 डिग्री है तो कितो, तो ये दोनों ही एलकोल 1 डिग्री थे, इसलिए LD बना थे, इसका नाम है, ग्लाइओक्जेल, LD बन गया, अब इसकी किरिया, हाइड्राक्सिल एमीन से करवाए, NH2 OH, ये किरिया मैंने आपको जामिती समावेवता में करवाईती है, ओक्जीम में जामिती समावेवता, तो ये जो डबल बोन्ड था, डबल बोन्ड, ये इस H2 के साथ निकल जाएगा, इसका उदो ये CH, डबल बोन्ड, N से जुड़ जाएगा, तो यो की कौन सा बनाए समझना, C, H, C, H, डबल बोन्ड, N, सिंगल बोन्ड, OH, डबल बोन्ड, N, सिंगल बोन्ड, OH, ये, अब ऐससे समझो, अगर मैं यहाँ पे, ये लेके चलता, H, H, और इस पे दो मिथाइल ग्रूप लगा देता, तो लास्ट में ये एक-एक H हड़ जाता, और यहाँ दो मिथाइल ग्रूप आ जाता, इसका नाम है डाइ निथाइल ग्लाइ ऑक्जीम, अब इसका वापर समझना है एक बार, माल लिजे आपको निकल का योगिक दिया, एक पर पूरा वोड हटा देता हूँ, रख कर देता हूँ, माल लिजे निकल का योगिक आपको ये दिया, NICL2, जिसमें निकल प्लस को उपस्तिते हैं, इसकी किरिया आपको इससे करवानी है, CH3, CH3, C, C double bond O, sorry, single bond, यहाँ double bond NOH, double bond NOH, प्लस ये दो अनु लेने, नाम क्या इसका, dimethylglyoxin, dimethylglyoxin के दो अनु, NICL2 से किरिया करेंगे, कौन से विलियन में, NH4, CL, इसके दो अनु लेने, उत्पाद क्या बनेगा, वो समझना, उत्पाद ध्यान से समझना, यहाँ पर मैंने लिया है, 2NH4, क्या लिए मैंने, सोरी, CL नहीं है, 2NH4OH, 2NH4OH, इसको तोड़ने से क्या-क्या बनेगा, 2NH4 plus 2OH minus, इसको तोड़ने से क्या बनेगा, NI plus 2, 2CL minus, जो कम होते जाए, उन्हों को हटाते जाएंगे, तो समझना, सबसे पहला उपाद, इन दोनों को बाइं लिकरती है, क्या बन गया, 2NH4, CL, 2NH4, CL, अब मैं जो बन गया, उसको हटा देता हूँ, इतना ही बचा, 2NH4, अब इसके 2NH4, CH3, CH3, CC, double bond N, double bond N,OH, OH, कितनी वार लिखने इस गया नूँ? दो वार, क्योंकि दो अनूली है तो दो नो साइड में लिख देता हूँ OH, N, double bond C, single bond C, double bond N, OH यहां single bond से इसको अटाब देता हूँ, एक वार CH3, CH3 प्लस 2 NH4 OH, सोरी, 2 NH4 CL सीधा सीधा था, दो तो यह NH4 प्लस दो यह CL, 2 NH4 CL बन गया यहां से मेरे पास बचावा है समझना, NI प्लस 2, क्या बचा है? NI प्लस 2, और 2 क्या बचावे? OH, अब समझना, यह जो 2 OH है, एक OH इससे H प्लस लेगा, इससे क्या लेगा? H प्लस, तो इसको चेंज कर देगा, इसका H प्लस चला गया, O बचा, उस O को मैंने S से लिग दिया, उपस हैस्यूजिक बंद से जोड़ कर देगा, O को किस बंद से लिग दिया? उपस हैस्यूजिक बंद से, O तो चला गया, अब ऐसी ही दो OH हैना, दूसरा OH इसमें इधर बाड़े से लिए, तो इसमें इधर बाड़े से दो, H दे दो, H देती क्या बचा? OH, O पर माइनस, तो ये इलेक्टोन एरेंज करके, इधर आ गया, उपस हैस्यूजिक बंद, यहाँ तक की बात समझ बारी है, अब इस OH को भी मैं थोड़ा से नीचे लिख लेता हूँ, इधर बचे वए OH को देखना, ऐसे लिख लिए, OH, इस OH को भी थोड़ा से उपर लिख यहाँ तक किसी के कोई प्रोग्लम नहीं हो जीए, कुछ नहीं किया है, यह ओच थार यह भी ओच था, इधर वाड़े H को अटा कर उपसे हैस्यूजिक बंद, इधर से H अटा कर उपसे हैस्यूजिक बंद, ओ, दोनों से जो H गये दो, वो इन दो ओच से किरिया करकी क्या बढ़ा जाएंगे, 2H2, अब इस पर आवे से निकल पर प्लस टू, इस प्लस टू को सेटिस्वाइड करने के लिए समझना, नाइटोजन के बायतम कोस में 5 इलेक्टोन होते हैं, तीन तो यह से सेयूजिक बंद बना सकता है, और एक उपसे सेयूजिक बंद बना सकता है, इस नाइटोजन ने कितने बंद बना रखे है भी, 3, 2 से सेयूजिक, 1 उपसेयूजिक, टोटल कितने बनते है, 4, 3 सेयूजिक और 1 उपसेयूजिक, तो इसका उपसेयूजिक बंद बंद बंचा, वो निकल के साथ बना दो, इस नाइटोजन ने कितने बंद बना रखे है, 3 इस अनुका नाम है इसका नाम समझदा निकल सेकिंड डी एमजी निकल सेकिंड डाई मिथाइल गलाई ओगजी यहाँ पूरा वेस्टा नाम लिके जो आपको लिका है था विस डाई मिथाइल गलाई ओगजी मेट निकल सेकिंड यह ऐसे भी लिशेकता है निकल सेकिंड DMG, यहाँ DMG कौन सा था, Dimethyl Glyoxy, और यहाँ Legand के रूप में आती, Renine के रूप में 8 का 8 वी बना सकते है, Dimethyl Glyoxy, मेट की जगे, Oxymetal इटो, Dimethyl Glyoxy, पूरा नाम क्या होगा, इस bracket में, Dimethyl Glyoxy, मेटो, निकल सेकेंड, यह, नीले रंग का होता है, नीला, नीला, इस तरह से, गुनात्मक विसलेशन में, अपने यह सारे पढ़ लिए, गुनात्मक विसलेशन के अंदर, कौन-कौन से समझना, पहला, अमोनियम का प्रिक्षन, नीला संकुल बनाता है, कोपर के साथ, टेट्रायमीन, कोपर सेगिन, प्रत्थम समूर के मुलक का प्रिक्षन पढ़ लिया, सुवेत अउक्षे पाएगा, कौन पूर्ण, गुलनसील, कौन आंसी, कौन का लाउक्षे बनाता है, सेकंड समूर के मुलक, कोपर का टेस्ट पढ़ लिया, थर्द समूर में एफी का टेस्ट, फोर्थ में जिंक प्लस टू का, फोर्थ में ही, सीयो प्लस टू का पढ़ाता है, के थरी, एफी से नॉल शिक्स के साथ, और इसी में निकल का, ये वाला सबसे इपोर्टेट है, DMG वाला टेस्ट, इस तरह से संकुल योगी का आपकी चेप्टर कम्प्लीट हो गया, अब तक जितने चेप्टर अपने पढ़े है, वो सारे कम्पिटिसन लेवल तक था, अब जो अपने पढ़ाएंगे, Electro Chemistry वगरा, वो थोड़ा एक बार, कि अब टुवल्थ लेवल का ये पढ़ाएंगे, थोड़ा उसको हाई लेवल पे लेएंगे, बट जादा नहीं लेएंगे, क्योंकि टाइम थोड़ा कम है, इसमें टाइम जादा बस्ता है, फिर दो-तीन चेप्टर होने के बाद, अगर अगर आगे लगा कि टाइम बचा है, लोगडाउन खतम होने के बाग, यदि टोपिक रिडूस करके कराना है, तो बहुत जल्दी हो जाएगे, अभी तो अपने पूराई टोपिक ले रहे, आप चाहे तो NCRT की गाइड लाइन के नुसर जो अठिक है, उनको पढ़ने की जूरूत नहीं है, लेकिन अभी कोशी सिये करो, कि आपकी कम्पेटिशन में कोई दिकत नहीं हो, इसलिए पूरा पढ़े, तो thank you, have a nice day, God bless you.